तो ज्यादा जानकारी के लिए रुख करेंगे न्यूज रूम से सहयोगी पंकज प्रसून का। पंकज, ईडी दफ्तर मुख्यमंत्री hemant soren पहुंच गए हैं और ये जानकारी मिल रही है कि दिल्ली से तीन बड़े अधिकारी पहुंचे हैं और उनसे पूछताछ की जा रही है। क्या-क्या सवाल हो सकते हैं ईडी के?
देखिए अनुजा, करीब ढाई घंटे बीत चुके हैं। पिछले ढाई घंटों से मुख्यमंत्री hemant soren से पूछताछ हो रही है और जो पहला फेज था जिसे हम आसान सवाल कह रहे थे, उसमें जैसे ही मुख्यमंत्री hemant soren पहुंचे, पहले तो उनका नाम, उनके पिता का नाम, उनके बारे में इंट्रोडक्शन पूछा गया। ये होता है, ये बेसिक कर्टसी है। वो जो भी वहाँ आरोपी जिससे पूछताछ होनी है वो पेश होता है, इस तरह के सवाल होते हैं। उसके बाद जो 26 महत्वपूर्ण सवाल थे उसका उसे पूछताछ की गई। उसमें सवाल ये था कि पंकज मिश्रा के आवास से जो चेकबुक मिला वो साइंड अनसाइंड आपने कब दिया था उन्हें? ये सवाल था, क्या वो आपके थे या नहीं, कौन से बैंक के थे और किस मकसद से दिए गए थे। एक और सवाल था कि ए के फोर्टी सेवन जो सीएम हाउस में तैनात सिपाहियों का था वो प्रेम प्रकाश के घर से कैसे बरामद हुआ, इस बारे में आपको जानकारी मिली तो कब मिली और कैसे मिली। बैंकिंग ट्रांजैक्शन से जुड़े सवाल थे, इसमें यह था कि आपके कितने बैंक अकाउंट्स हैं, कहाँ कहाँ हैं, किस किस बैंक में हैं, परिवार के बैंक अकाउंट्स के डिटेल्स मांगे गए कि आपके परिवार में कौन कौन है, उनके कितने बैंक अकाउंट्स हैं, कहाँ कहाँ हैं। इसके अलावा सवाल यह था कि आपके आवास पर क्या कभी प्रेम प्रकाश आए हैं या नहीं आए हैं, आए हैं तो क्या आपकी उनसे व्यक्तिगत मुलाकात हुई है और किस सिलसिले में आए थे प्रेम प्रकाश।
बिल्कुल।
सवाल यह भी था कि अमित अग्रवाल से पहली बार आपका परिचय कैसे हुआ और उसके बाद आपने किसी कभी कब कब उन्हें बुलाया और किस तरह की बातचीत हुआ करती थी अमित अग्रवाल से। उसके बाद था रवि केजरीवाल, क्या आप रवि केजरीवाल को जानते हैं? वो उनसे पहली बार मुलाकात आपकी कब हुई थी, कैसे हुई थी, वो कब झारखंड मुक्ति मोर्चा के ट्रेजरर बने थे और उन्हें क्यों हटाया गया, उन पर क्या आरोप थे। इस तरह के करीब 26 सवाल थे जो कि उनसे पूछा गया है और इन सवालों को कहा जा रहा है कि ये आसान सवाल थे।
बिल्कुल।
अब जो सेकेंड राउंड है, हमने आपको बताया था कि करीब 200 के आसपास सवाल तैयार किए हैं और फिर सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस भी किए जाते हैं। एक खास गौर करने वाली बात यह है कि जब पूछताछ चल रही थी तो हमने आपको बताया था कि पहले दो अधिकारी पूछताछ कर रहे थे, तीसरे अधिकारी एक आए बीच में, वो असिस्टेंट डायरेक्टर थे और उन्होंने भी कुछ सवाल किए, वो भी अब पूछताछ में शामिल हैं। तो कुल मिलाकर तीन लोग अब मुख्यमंत्री hemant soren से पूछताछ कर रहे हैं। पिछले ढाई घंटों से पूछताछ जारी है।
बिल्कुल पंकज, ये जानकारी मिल रही है कि ईडी की तरफ से 200 सवाल की सूची तैयार की गई है।
बीच में जैसा हमें बता
अगर ये 200 सवाल मुख्यमंत्री hemant soren से पूछे जाते हैं तो क्या लगता है कि ये आज खत्म हो पाएगा पूछताछ?
जी, ये पूछताछ कब तक चलेगा इसके बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन जिस तरह के सवाल हैं, अगर सभी 200 सवालों को आज ही पूछना है तो मुझे लगता है इन सवालों का जवाब ऑफ सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस होते होते तक 4-5 के करीब बज सकते हैं। ये सिर्फ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कितने सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मुख्यमंत्री क्या जवाब देते हैं, इसके आधार पर यह होगा। अब तक जो हमें जानकारी मिली है, डायरेक्ट अवैध खनन से जुड़ा अभी तक कोई सवाल नहीं पूछा गया। अभी सिर्फ अलग अलग लोग आपसे कब मिले, कब आपका परिचय हुआ, अगर आपसे मिलने आते थे तो किस सिलसिले में मिलने आते थे, उनके बारे में आप क्या जानकारी है, आप, आप तक अभी आपके पास क्या क्या जानकारी है उनके बारे में आप सब कुछ बता दीजिए। क्योंकि ये जो 3-4 लोगों के बारे में पूछा गया, पंकज मिश्रा के बारे में आपके पास क्या क्या जानकारी है, चाहे आपकी व्यक्तिगत जानकारी हो या मीडिया से जानकारी मिली है, या प्रेम प्रकाश के बारे में क्या क्या जानकारी है कि वो क्या करते हैं, आपके पास जो जानकारी अभी इन सब लोगों के बारे में पूछा जा रहा है। इसके बाद कहा यह जा रहा है कि फिर मुश्किल सवालों का सिलसिला शुरू होगा, तो वो मुश्किल सवाल क्या-क्या होंगे इसके बारे में। लेकिन हाँ, डेवलपमेंट यह है कि पहले जो शुरुआत में 2 लोग बैठे हुए थे पूछताछ के लिए, अभी 3 लोग बैठे हुए हैं, एक असिस्टेंट डायरेक्टर लेवल के अधिकारी हैं, वो भी अब पूछताछ कर रहे हैं।
बिल्कुल
और जो हमें जानकारी मिली है, मुख्यमंत्री सवालों का जवाब धैर्यपूर्वक दे रहे हैं और अब तक कॉपरेट कर रहे हैं। जी अनुजा,
बिल्कुल, तो मुख्यमंत्री hemant soren ईडी के अधिकारियों का सहयोग कर रहे हैं। लेकिन पंकज, जानना चाहूंगी कि जब मुख्यमंत्री hemant soren ईडी दफ्तर पहुंचे उससे पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। इस दौरान उन्होंने कहा है कि जितना का अवैध खनन का आरोप लगा है उतना तो खनन भी नहीं हुआ है।
यही गौर करने वाली बात है अनुजा, क्योंकि मुख्यमंत्री की प्रेस कॉन्फ्रेंस वो अवैध खनन से जुड़े सवालों के ऊपर थी, उनकी सफाई थी और उन्होंने जो पत्र तैयार किया था वो भी ईडी के अधिकारियों को दिया। लेकिन सिर्फ अवैध खनन से जुड़े सवाल ही नहीं है, अवैध खनन से जुड़े सवाल नहीं किए गए हैं अब तक। मैं बार बार कह रहा हूं कि ये शायद हो सकता है कि ये सेकंड फेज में पूछे जाएं। अभी जो पूछा जा रहा है वो सिर्फ अलग अलग लोगों के बारे में कि आप कि आपका इनसे परिचय कब हुआ, इनके बारे में आप क्या जानते हैं, आपसे मुलाकात कब हुई, और हाँ कुछ बैंक डिटेल्स के बारे में पूछा गया कि आपके पास कितने बैंक खाते हैं, आपके परिवार के पास कितने बैंक खाते हैं, परिवार में कौन-कौन है, किन-किन बैंक्स में खाते हैं, ये सब जो बैंक अकाउंट डिटेल्स हुआ। अभी तक जो मेरी जानकारी है उसके अनुसार अवैध खनन से जुड़ा हुआ कोई सवाल नहीं पूछा गया है। अभी सिर्फ बेसिक सवाल, और जो बताया भी जा रहा है कि जो पहले फेज में जो फर्स्ट हाफ होता है उसमें आसान सवाल पूछे जाते हैं, टेक्निकली जो कि ये जवाब देंगे उसके अनुसार जो सवाल तैयार किए जाएंगे वो शायद जो सेकंड से दूसरी पाली है उसमें पूछी जाए, तो इनके जवाब से भी कुछ सवाल तैयार होंगे।
बिल्कुल।
बैक ऑफिस स्टाफ की टीम इनके जवाब को बाकायदा लिपिबद्ध भी किया जा रहा है कि इन्होंने क्या-क्या जवाब दिया, वीडियोग्राफी भी हो रही है।
बिल्कुल
तो इन्हीं सब के आधार पे कुछ और सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस तैयार किए जाएंगे और ये पूछताछ होगी। और मेरा अंदाजा ये कहता है कि हो सकता है कि शाम तक ये पूछताछ चले।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया पंकज तमाम जानकारियों के लिए। नजर बनाए रखिए, तमाम अपडेट्स आपसे लेते रहेंगे। तो मुख्यमंत्री hemant soren से पूछताछ अभी भी जारी है। अपडेट यह है कि पहले दो अधिकारी उनसे पूछताछ कर रहे थे, लेकिन अब एक और अधिकारी इसमें शामिल हो गए हैं और अब वो भी पूछताछ कर रहे हैं। मुख्यमंत्री hemant soren तीनों अधिकारियों का सहयोग भी कर रहे हैं।